हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। फ्रेंड्स, हमारी भारतीय रसोई में ना कई तरह के मसालों का उपयोग किया जाता है, जो हमारे खाने के स्वाद को कई गुना बढ़ा देते हैं और बहुत लाभकारी भी सिद्ध होते हैं। तो जिसमें से एक है ये curry ptta. जब हम इसे इस्तेमाल करते हैं ना व्यंजनों में तड़का लगाने के लिए, तो बहुत बढ़िया खुशबू भी आती है और भूख भी और बढ़ जाती है। तो ये छोटा सा पत्ता काफ़ी गुणकारी है फ्रेंड्स, काफ़ी फ़ायदे देता है ये हमें। तो मैं आपको बता दूं, इसकी तासीर होती है बिल्कुल ठंडी। तो गर्मियों में अगर हम इसका सेवन करते हैं ना, तो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। फ्रेंड्स, इसका सेवन हम कई रूपों में करते हैं, आपको मालूम ही है। खाना बनाने बनाते समय भी करते हैं। हम इसकी चटनी भी बना सकते हैं फ्रेंड्स। अब चटनी कैसे बनानी है वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। लस्सी के ऊपर भी हम इसे डालकर खा सकते हैं। हम इसे सुखाकर अच्छी तरह से पाउडर बनाकर और लस्सी के ऊपर इसे स्प्रिंकल कर लीजिए, दही के ऊपर स्प्रिंकल कर लीजिए, फिर खाइएगा, बहुत फ़ायदा देगा हमें ये। चाय बनाकर भी हम इसकी पी सकते हैं फ्रेंड्स। एक कप पानी लीजिए, उसमें तीन चार, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः पत्ते लीजिएगा, उबाल लीजिए अच्छी तरह से, ताकि सारा सत उस पानी में आ जाए और फिर आप उसका सेवन कर सकते हैं। तो किसी ना किसी तरीके से हमें इसे खाना होता है। तो फ्रेंड्स, गर्मियों में क्या होता है, पाचन से जुड़ी कई समस्याएं पैदा हो जाती हैं। सबसे ज़्यादा हमारी पेट से संबंधित प्रॉब्लम्स हमारी पैदा होती हैं, जो सभी को हो जाती हैं, जैसे गैस हो गई, एसिडिटी हो गई, पेट फूलता है हमारा। कुछ भी खा लीजिएगा, थोड़ा सा भी खाना खाएंगे ना तो पेट फूलने लग जाएगा या कब्ज़ हो जाएगी। अगर हम इसका उपयोग करते हैं फ्रेंड्स, तो ये प्रॉब्लम्स भी हमारी बिल्कुल सॉल्व हो जाती है, बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। पर आपको इसे रोज़ ही इस्तेमाल करना है और करना कितना है, आठ से दस पत्ते बस, ज़्यादा नहीं। हमें ज़्यादा नहीं खाना है, अगर ज़्यादा खाएंगे तो नुकसान भी करेगा ये हमें। तो फ्रेंड्स, करना क्या है आपको, या तो आप इसके पत्तों को अच्छी तरह से सुखा लीजिए, उसको पाउडर फॉर्म में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, या इसी तरह से पत्तों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छी तरह से धोकर सुखाकर आप खाने में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब कौन-कौन सी बीमारियों को ये हमारी निजात दिलाता है? सबसे ज़्यादा तो है हम परेशान रहते हैं मोटापे से, तो वज़न कम करने में ये हमें बहुत सहायक है, बहुत ही ज़्यादा सहायक है।
कोलेस्ट्रॉल तो बिल्कुल नहीं बढ़ने देता फ्रेंड्स ये। बैड कोलेस्ट्रॉल को कम कर देता है और गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है। एनीमिया जैसी प्रॉब्लम को ये बिल्कुल ख़त्म कर देता है, जिसकी, जिसमें खून की कमी होती है ना, हीमोग्लोबिन कम होता है, तो अगर इसका सेवन हम करेंगे ना तो वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा, क्योंकि इसमें आयरन काफ़ी मात्रा में होता है, जिंक काफ़ी मात्रा में होता है। डायबिटीज़ पेशेंट, डायबिटीज़ को भी नियंत्रित करता है। डायबिटिक पेशेंट के लिए ये बहुत बेस्ट है। शुगर लेवल को कम करने में सहायक है, इसमें ऐसा गुण है। लीवर हमारा बिल्कुल स्वस्थ रखता है। डायरिया जैसी प्रॉब्लम को भी ये बचा कर रखता है, नहीं होने देता। अगर हो गई तो ठीक कर देता है। हार्ट के लिए भी बहुत बेस्ट है। मैंने अभी आपको बताया कोलेस्ट्रॉल को बढ़ने नहीं देता, नियंत्रित रखता है। फ्रेंड्स, गर्मियों में क्या होता है, इन्फेक्शंस बहुत हो जाती हैं, तो उसके लिए इसमें एंटीबायोटिक या एंटी फंगल वाले गुण भी पाए जाते हैं, जो इन्फेक्शन को बहुत जल्दी से ठीक कर देते हैं। सूजन को भी कम करता है फ्रेंड्स ये। कई गुण हैं इसमें, बहुत गुण हैं। अगर मैं आपको गुण बताऊं ना तो बहुत ज़बरदस्त गुण है इसमें। मैं आपको बताऊं, एक पौधा आप अपने घर में कड़ी पत्ते का ज़रूर लगाइएगा। वैसे भी कहते हैं अच्छा होता है कड़ी पत्ते का पौधा घर पे लगाना, तो आप इसका पत्ता, पौधे का इस्तेमाल कीजिए, एक पौधा ज़रूर लगाइए और कड़ी पत्ते का इस्तेमाल कीजिए। आँखों के लिए भी ये बहुत बेस्ट है फ्रेंड्स, सुरक्षा करता है हमारी आँखों की। और तो और स्किन के लिए, त्वचा के लिए ये बहुत बेस्ट है फ्रेंड्स। कई ब्यूटी प्रोडक्ट्स इसी से बनाए जाते हैं जो हमारे लिए बहुत ही बढ़िया साबित होते हैं। आप इस्तेमाल करके देख लीजिएगा। फ्रेंड्स, जिसके बाल सूखे हैं, रूखे हैं, बेजान हैं, बढ़ते नहीं हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना है, नारियल का तेल लेना है, उसमें कड़ी पत्तों को अच्छी तरह से तोड़कर डाल दीजिए, नारियल तेल को उबाल लीजिए। उसके बाद उस तेल को ठंडा होने के बाद बालों, बालों की जड़ों में लगाइएगा। आप कुछ समय ऐसा करेंगे ना, अपने आप आपको पता लग जाएगा कि हमारे बाल शाइन करने लग गए हैं, घने होने स्टार्ट हो गए हैं, लंबे हो रहे हैं। तो काफ़ी फ़ायदे ये हमें curry ptta देता है फ्रेंड्स। अब मैं आपको बता दूं फटाफट से चटनी कैसे बनानी है। तो चटनी बनाने के लिए एक कटोरी आप curry ptta लीजिए, उसमें छोटा सा टुकड़ा अदरक का, दो तीन कलियां लहसुन के डालिए, एक नींबू का रस डालिए और सेंधा नमक डालिए। मिक्सी जार में डाल के पीस लीजिए और खाने के साथ आप उसे एंजॉय कीजिए फ्रेंड्स। स्वाद भी बढ़ेगा और आपको फ़ायदा भी ये curry ptta बहुत देगा, कई बीमारियों से आपको बचा के रखेगा। तो है ना इसमें कितने गुण, भरपूर गुण है फ्रेंड्स इस कड़ी पत्ते में। तो मैंने आपको भी बताया ना, कड़ी पत्ते का पौधा आप घर में ज़रूर लगाइएगा। और खाना आपको ज़्यादा नहीं है, आठ से दस पत्ते आप डेली खा सकते हैं इसके। किसी भी तरीके से खाइए, चाहे पाउडर फॉर्म में खाइए, चाहे इस तरह से पत्तों का इस्तेमाल कीजिए, जैसा भी आपको सही लगता है आप इसे इस्तेमाल कीजिए। चाहे आप इसकी चाय बना के पीजिए पानी में उबाल कर।
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो? अगर अच्छी लगी है ना तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक फटाफट से दबा दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि ऐसी जानकारी वाली अच्छी अच्छी वीडियो मैं आपके लिए और रेसिपीज़ भी लेकर आऊँगी। फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।